हेलो स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सेकेंड ईयर में जो आपका कंपलसरी qualifying course है सामान्य जागरूकता, उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए हैं, और साथ ही साथ इन क्वेश्चन के साथ जो करंट अफेयर हैं इन क्वेश्चन से संबंधित और अन्य इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो इनसे संबंधित पूछे जा सकते हैं आपके नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए, हम उनको भी साथ के साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, 2011 जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में जनसंख्या में कमी आई थी? वैसा कौन सा राज्य था जिसमें जनसंख्या में कमी पाई गई थी? तो वो राज्य था नागालैंड। बाकी सभी राज्यों में क्या थी कि उससे जो 2011 से पहली जनगणना हुई थी 2001 में, उसमें कमी पाई गई। बाकी सभी राज्यों में क्या थी, वहाँ पे जनसंख्या में वृद्धि पाई गई, लेकिन नागालैंड एक ऐसा राज्य था जहाँ पे जनसंख्या में कमी पाई गई 10 वर्ष बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से खेल के सामान के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो किस राज्य में, किस जिले में खेल का सामान सबसे ज़्यादा मिलता है, कहाँ पे ज़्यादा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है दिए गए ऑप्शंस में के अकॉर्डिंगली, तो इसमें मेरठ जो है खेल के सामान के लिए ज़्यादा प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जापानी इंसेफेलाइटिस अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जाने वाला है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है यूपी, उत्तर प्रदेश में। और स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, मेरठ में ही आपकी ccsuniversity है जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट है। और जो स्टूडेंट्स सहारनपुर ज़िले के हैं तो उनके लिए ध्यान रखेंगे, सहारनपुर ज़िले में नई यूनिवर्सिटी स्थापित हुई है, माँ शाकुंभरी विश्वविद्यालय। तो ध्यान रखेंगे, अगर आपसे चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय के बारे में पूछे, ऐसा पूछा भी गया है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय कहाँ पर है, ये मेरठ में है। ऐसे ही आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माँ शाकुंभरी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है, तो ये सहारनपुर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो बेटा ये देहरादून में है, एफ आर आई के नाम से जाना जाता है, फॉरेन रिसर्च इंस्टीट्यूट। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे इन सब क्वेश्चन के अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे जो पूछे जा सकते हैं अगले एग्जामिनेशन में बेटा, उनको भी डिस्कस करते हैं। तो एक क्वेश्चन है आपका, मेक इन इंडिया स्कीम कब प्रारंभ हुई थी? तो ध्यान रखेंगे मेक इन इंडिया स्कीम जो है सन 2014 में प्रारंभ हुई थी। ऐसे ही पीटी उषा किस खेल से संबंधित है? तो ध्यान रखेंगे पीटी उषा दौड़ से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्य समाज से संबंधित, तो आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आर्य समाज की स्थापना सन अठारह सौ सत्तावन में हुई थी। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं, तो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये झांसी में है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय एटलस और तत्वगत मानचित्र संगठन कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कलकत्ता। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चाय एवं कॉफ़ी का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो चाय और कॉफ़ी का उत्पादन दक्षिण भारत में होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है कौन सा राज्य नारियल का प्रमुख उत्पादक है? तो ध्यान रखेंगे केरल नारियल के उत्पादन में प्रमुख है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को किस नाम से जानते हैं? तो ध्यान रखेंगे भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को मैकमोहन रेखा के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है महादेव की पहाड़ियां कहाँ पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भोराट का पठार किस राज्य में स्थित है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है राजस्थान। कहाँ पर है? राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कितने संघ शासित राज्यों में विधानमंडल है? तो ये दो राज्य। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नवीर राज्य तेलंगाना की राजधानी का नाम क्या है? तो ध्यान रखेंगे तेलंगाना की राजधानी का क्या नाम है? हैदराबाद। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है पूछा गया क्वेश्चन, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? तो भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण सन 1950 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय रेलवे का एशिया में कौन सा स्थान है? तो भारतीय रेलवे का एशिया में प्रथम स्थान है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ये उत्तराखंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंबाला एक खेल है, वह किस राज्य से संबंध रखता है? तो ये कर्नाटक राज्य से संबंध रखता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट है, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो ये केरल राज्य में है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा है। भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो पूछे गए वर्ष के में उपराष्ट्रपति कौन थे? वेंकैया नायडू। अब आपके लिए होमवर्क के तौर पर रहेगा कि आपने ये देखना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है सबसे पहले कि वर्तमान में कौन से भारत के उपराष्ट्रपति है, उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। नेक्स्ट है, विश्व में दुग्ध के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो ध्यान रखेंगे दूध उत्पादन में विश्व में भारत का पहला स्थान है। नेक्स्ट है, भारत का लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो क्वेश्चन पूछे जाने वाले समय में लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के रचयिता कौन है? भारतीय संविधान के रचयिता कौन है? ये मैं समझता हूँ ये मैक्सिमम बच्चों को पता होगा, बड़ा इजी क्वेश्चन है। भीमराव अंबेडकर जी है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, भारत वर्तमान में भारत के प्रमुख या मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के कौन है? क्वेश्चन पूछे जाने वाले वर्ष में दीपक मिश्रा जी थे। आप जिस वर्ष पेपर दे रहे हो, आप एग्जामिनेशन में जाने से पहले एक बार इसको जरूर जांच लें। नेक्स्ट है, रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछे जाने वाले वर्ष में रिजर्व बैंक के गवर्नर उर्जित पटेल जी थे और उर्जित पटेल भारत के या रिजर्व बैंक के 24वें गवर्नर थे। और जो रघुराम राजन जी थे, ये रिजर्व बैंक के 23वें गवर्नर थे। इनका कार्यकाल 4 सितंबर 2016 को समाप्त हुआ था और उर्जित पटेल जी का जो कार्यकाल है वो 2018 में 10 दिसंबर 2018 में समाप्त हुआ था। अब वर्तमान में भारत के जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास जी हैं और ये 25वें गवर्नर हैं। तो इन इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि भारत के या ये कहें रिजर्व बैंक के 25वें गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास।
रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। रिजर्व बैंक के गवर्नर की सैलरी कितनी होती है? दो लाख पचास हजार रुपये। रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे? तो जब रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को, तो उस समय इसके गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ। और जो पहले भारतीय गवर्नर थे, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख थे। तो ध्यान रखेंगे, रिजर्व बैंक से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये आपसे पूछे जा सकते हैं। और साथ ही साथ स्टूडेंट ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, करंट अफेयर से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके लिए कि रिजर्व बैंक का फाइनेंशियल ईयर कौन सा है। पहले ये जो था 2020-21 में ये चेंज होके अप्रैल से मार्च हो गया है, उससे पहले जो है ये जुलाई से जून हुआ करता था। तो ये पूछा जा सकता है, आप इसको अच्छे से ध्यान कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जन्म के समय जीवन प्रत्याशा क्या है? तो भारत में जन्म के समय जीवन प्रत्याशा अड़सठ पॉइंट तीन वर्ष है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में लिंगानुपात सबसे निम्न स्तर पर है? तो ये हरियाणा में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत में पहली जनगणना कब की गई थी? तो भारत में जो पहली जनगणना की गई थी वो सन 1881 में की गई थी। नेक्स्ट है, जंगली गधों का अभयारण्य कहाँ पर है? तो जंगली गधों का अभयारण्य गुजरात में है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये मेरठ में है। और शाकंभरी विश्वविद्यालय जिसको अभी नया स्थापित हुआ है ये कहाँ पर है? तो ये सहारनपुर में है। इसको अच्छे से तैयार करेंगे। नेक्स्ट है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2017 में उत्तर प्रदेश के कितने शहरों को शामिल किया गया? तो ध्यान रखेंगे 2017 में उत्तर प्रदेश के जो है बासठ शहरों को शामिल किया गया था। अब ये इससे संबंधित अन्य क्या महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? तो ध्यान रखेंगे, स्वच्छ सर्वेक्षण जो है स्वच्छ भारत मिशन के तहत लॉन्च किया गया था। और स्वच्छ भारत मिशन जो है कब लॉन्च किया गया था? ये सन 2016 में लॉन्च किया गया था। अब वर्तमान में 2022 में इसका छठा संस्करण जो है वो लॉन्च किया गया है। और ध्यान रखेंगे स्टूडेंट, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में साफ सफाई के लिए शहरों का जो कुल आकलन किया जाएगा वो कितने अंकों में से किया जाएगा? वो अब पिछहत्तर सौ, सात हजार पाँच सौ अंकों में से किया जाएगा। जबकि जो इससे पहली बार इसे जो इससे प्रीवियस है 2021 में तक जो जनगणना जो आकलन किया जा रहा था वो कितने अंक से किया गया था? वो 6000 अंकों से किया गया था। तो ये भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्तमान में जो स्वच्छ सर्वेक्षण अभियान है उसके अंतर्गत जो आकलन किया जाएगा वो कितने अंकों से किया जाएगा? तो ध्यान रखेंगे 7,500 अंकों में से किया जाएगा आकलन। और इससे पहले 2022 से पहले कितने अंकों में से आकलन किया जाता था? तो वो 6000 अंकों में से किया जाता था। चलिए अब इससे संबंधित और क्या पूछा जा सकता है कि जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार सबसे साफ शहर कौन सा है? पहले नंबर पर कौन सा है? इंदौर। ये कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। इसके बाद दूसरे नंबर पे कौन सा शहर है? वो है भोपाल। ये कहाँ पे है? ये भी एमपी में, मध्य प्रदेश में है। तीसरे नंबर पर कौन सा शहर है? वो है चंडीगढ़। तो आपसे इनके क्रम के बारे में पूछ सकता है, कौन सा पहले आया, कौन सा दूसरे, कौन सा तीसरा, जो रैंकिंग आई है, जो लेटेस्ट अपडेट आए हैं। चलिए, और साथ ही साथ ये ध्यान रखेंगे भारत का, अब अगर हम उत्तर प्रदेश में एग्जाम दे रहे हैं तो उत्तर प्रदेश से संबंधित क्या पॉइंट है, तो ध्यान रखेंगे भारत का सबसे बड़ा फास्टेस्ट मूवर बड़ा शहर कौन सा है? वो गाजियाबाद है। और इनोवेशन एंड बेस्ट प्रैक्टिसेस में भारत का सर्वश्रेष्ठ शहर कौन सा है? वो है अलीगढ़। तो ये जो है स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, आप इनको भी अच्छे से तैयार कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो ये सदस्यों की संख्या 403 है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ संपन्न हुआ? तो ये बेंगलुरु में संपन्न हुआ। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। हाल ही में उत्तराखंड ने किस नदी को जीवित नदी का दर्जा दिया? तो ये क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है गंगा। नेक्स्ट है, सातवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस कहाँ संपन्न हुई थी? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कलकत्ता में। नेक्स्ट है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारत रत्न पुरस्कार से किसे नवाजा गया था? तो सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष से प्रारंभ किए गए थे? ये उन्नीस सौ उनहत्तर से प्रारंभ किए गए थे। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया? ये उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रारंभ किया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड 2017 को किस भारतीय सुंदरी ने जीता था? तो 2017 का जो मिस वर्ल्ड हुआ था उसको जीतने वाली सुंदरी का नाम था Manushi Chhillar. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। और 2022 के लिए ये किसने जीता? तो ध्यान रखेंगे 2022 के लिए मिस वर्ल्ड का जो खिताब है ये हरनाज संधू ने जीता है। ध्यान रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यास सम्मान 2016 पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? तो व्यास सम्मान 2016 सुरेंद्र वर्मा जी को प्रदान किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अब इसके बारे में जानते हैं तो ध्यान रखेंगे, व्यास सम्मान भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार के बाद दूसरा सबसे बड़ा साहित्य सम्मान है और इसको के के बिरला फाउंडेशन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रारंभ किया गया था और इस सम्मान के अंतर्गत चार लाख रुपए की धनराशि जो है प्रदान की जाती है। और ध्यान रखेंगे जो इसका लेटेस्ट यानी कि व्यास सम्मान जो 2021 में प्रोवाइड किया गया, जो अब तक पहला था, जो लेटेस्ट व्यास सम्मान है वो 2021 में प्रदान किया गया था। किसे प्रदान किया गया था? असगर को प्रदान किया गया था, असगर वजाहत को। और असगर वजाहत जी को किसके लिए दिया गया था? असगर वजाहत जी का जो नाटक था महाबली, जो कि 2019 में प्रकाशित हुआ था, उसके लिए इन्हें ये सम्मान प्रदान किया गया और 2021 में ये इकतीसवां सम्मान था। अब इस क्वेश्चन से संबंधित और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है? तो व्यास सम्मान से सम्मानित पहली महिला कौन थी? तो व्यास सम्मान से सम्मानित पहली महिला चित्रा मुदगल थी, जिन्हें 2003 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया। किसके लिए सम्मानित किया गया? उनका उपन्यास था आवा, उसके लिए 2003 में उन्हें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2016 का नोबेल शांति पुरस्कार किसे दिया गया है? तो 2016 का शांति पुरस्कार मैनुएल सांतोस को दिया गया है और 2021 का ये पुरस्कार मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव को प्रदान किया गया है। आप इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। 2016 का भी डिस्कस किया और 2021 का भी डिस्कस किया। दोबारा बता देते हैं, 2021 का जो नोबेल शांति पुरस्कार है वो मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार स्टूडेंट्स खेल प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है। और किसको दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार? खेल परीक्षण प्रशिक्षण के लिए, यानी कि जो गाइड हैं, जो अध्यापक हैं, जो खेल सिखाते हैं, जिनको हम कोच बोलते हैं, उनको ये प्रदान किया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीडी बिड़ला पुरस्कार 2016 किसको प्रदान किया गया? तो 2016 का जीडी बिड़ला पुरस्कार जो दिया गया था वो प्रोफेसर उमेश वासुदेव बागमरे को दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। और 2022 के लिए पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? तो ध्यान रखेंगे जीडी बिड़ला पुरस्कार 2022 के लिए प्रोफेसर नारायण प्रधान जी को दिया गया। किसको दिया गया है? 2022 के लिए नारायण प्रधान जी को दिया गया है। और ध्यान रखेंगे बेटा, जो जीडी बिड़ला पुरस्कार है किस लिए दिया जाता है? ये वैज्ञानिक अनुसंधान में योगदान के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2017 का राजीव गांधी पुरस्कार प्रदान किया गया था। 2017 का राजीव गांधी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? ये देवेंद्र झाझरिया को प्रदान किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, 2022 के लिए राजीव गांधी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ध्यान रखेंगे <coughs> मीराबाई चानू, पूरा नाम है एस मीराबाई चानू को। ये किससे संबंधित है? ये भारोत्तोलन से संबंधित है। एक तो इन्हें राजीव गांधी पुरस्कार प्रदान किया गया और दूसरा विराट कोहली जो कि क्रिकेट खेल से संबंधित है, इनके लिए इनको राजीव गांधी पुरस्कार प्रदान किया गया। और राजीव गांधी पुरस्कार जो है चार साल की अवधि में शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2016 का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो 2016 का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अक्षय कुमार को दिया गया और जबकि 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणवीर सिंह जी को दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले सबसे पहले भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले सबसे पहले भारतीय व्यक्ति रविंद्रनाथ टैगोर थे। अब बेटा नोबेल पुरस्कार के संदर्भ में एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। दुनिया में केवल दो व्यक्ति हैं जिन्हें ऑस्कर अवार्ड और नोबेल प्राइज ये दोनों मिले हैं। दोबारा सुन लेंगे, किसे? ऑस्कर अवार्ड और नोबेल प्राइज विजेता केवल ऐसे दो व्यक्ति हैं जिनको नोबेल प्राइज भी मिला और ऑस्कर अवार्ड भी मिला। उनके नाम क्या क्या हैं? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ और बॉब। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को नोबेल पुरस्कार मिला था 1925 में और ऑस्कर पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ उनतालीस में। और बॉब डिलन को जो मिला था ऑस्कर अवार्ड ये सन 2000 में मिला था और इनको नोबेल पुरस्कार 2016 में मिला था। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे से तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस क्रिकेट खिलाड़ी को भारत रत्न पुरस्कार से नवाजा गया है? तो दिए गए ऑप्शन में जो करेक्ट आंसर है वो है Sachin Tendulkar, option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक किसने लिखी है? तो इंडियन स्ट्रगल पुस्तक सुभाष चंद्र बोस ने लिखी है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। तो स्टूडेंट ये थे हमारे सामान्य जागरूकता से संबंधित 50 क्वेश्चन जो कि पेपर में पूछे गए और इन 50 क्वेश्चन से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर। इसी प्रकार के इंटरेस्टेड क्वेश्चन के लिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए bye bye students and best of luck for your examination. और स्टूडेंट्स इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलेगा, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग और अगर आपको बेनिफिट मिल रहा है तो आपके मित्र को भी मिलना चाहिए। तो जल्दी से इस वीडियो को अपने मित्र के साथ भी जरूर शेयर करें।